तो नमस्कार दोस्तों, मैं अर्जुन गोस्वामी एक बार फिर से ONO Study चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपको पता है, हम भारतीय संविधान के तहत प्रस्तावना पढ़ रहे थे और प्रस्तावना के अंदर हमने देखा था कि प्रस्तावना क्या है और इसके साथ ही साथ उसके मूल तत्वों पर हमने बात की थी। मूल तत्व जैसे कि उसमें निहित था कि भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य होगा। इसके साथ ही साथ हमने उसकी जो शब्दावलियाँ थी प्रस्तावना में, उस पर हमने डिटेल्ड में बात की थी कि कितने प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है, कितने प्रकार की समता दी गई है, कितने प्रकार के न्यायों की बात की गई है, न्याय कहाँ से लिए गए हैं, किस अमेंडमेंट के तहत कौन से शब्द जोड़े गए हैं, यूपीएससी के प्री में कौन सा क्वेश्चन आया था, हमने सब ये चर्चाएँ की थी। तो दोस्तों इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हुए आगे देखेंगे कि जो बात चल रही थी कि जो भारतीय संविधान है, भारतीय संविधान जो है उद्देश्य का उसका पार्ट है या नहीं, उद्देश्य का भारतीय संविधान का पार्ट है या नहीं, संविधान का पार्ट है या नहीं, संविधान का भाग है या नहीं, इस पर हम बात करने वाले थे कि जो उद्देश्य का है वो भारतीय संविधान का भाग है या नहीं। तो इसके तहत हम जो जितने भी डिबेट चली थी वो सब हम देखने वाले हैं कि किस बाद में किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या निर्णय दिया, ये सब हम देखने वाले हैं। और इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि भारतीय संविधान की जो उद्देश्य का है तो उसमें संशोधन किया जा सकता है या नहीं, संशोधन किया जा सकता है या नहीं, और जो उद्देश्य का है वो प्रवर्तनीय है या नहीं। प्रवर्तनीय का मतलब होता है न्याय योग्य, मतलब जो प्रस्तावना में बात कही गई है यदि उसका उल्लंघन होता है तो क्या हम उसको बेस मानकर सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं या नहीं, यानी कि उसको बेस मानकर हम अपने न्याय की बात कर सकते हैं या नहीं। तो इसे बोलते हैं इन्फोर्सेबल या न्याय योग्य या प्रवर्तनीय, न्याय योग्य। तो इस पर हम बात करने वाले हैं आज कि इन्फोर्सेबल है या नहीं। तो दोस्तों इसी क्रम में हम सबसे पहले देखेंगे कि उद्देश्य का जो है वो भारतीय संविधान का पार्ट है या नहीं। तो सबसे पहले देखते हैं कि इससे संबंधित जो पहला केस आया सुप्रीम कोर्ट के सामने, बेरुबाड़ी केस, उस पर सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन रहा और इसके तहत जो आने वाले डिसीजंस थे उनका क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो सबसे पहले देखते हैं बेरुबाड़ी केस। बेरुबाड़ी केस बेरुबाड़ी केस। दरअसल हुआ ये था कि बेरुबाड़ी जो है वो पश्चिम बंगाल का एक क्षेत्र था जिसको लेकर विवाद छिड़ा हुआ था। दरअसल जब किसी देश की सीमा थोड़ी इस टाइप से हो और यहाँ पर कोई गांव बसा हुआ हो तो उससे क्या होता है, दोनों देशों को प्रॉब्लम होती है। तो इससे ज़्यादा अच्छा रहता है कि कोई आधे क्षेत्र भारत पाकिस्तान को दे दे या पाकिस्तान भारत को दे दे। तो इसी मुद्दे को लेकर जवाहरलाल नेहरू ने पूछा था बेरुबाड़ी केस के तहत कि क्या प्रस्तावना जो है संविधान का पार्ट है या नहीं, या प्रस्तावना को लेकर, प्रस्तावना को आधार मानकर संशोधन किया जा सकता है या नहीं, या उस भाग को किसी दूसरे को दे सकते हैं या नहीं। यानी कि भारतीय संसद में वो शक्ति निहित है कि वो एक भारत के हिस्से को किसी दूसरे देश को दे सके, क्योंकि भारतीय संविधान में एक शब्द लिखा हुआ है, वो है अखंडता। क्या है? अखंडता। अखंडता का मतलब होता है कभी न अलग होना, कभी न अलग होना। यदि संसद ऐसा करती है तो वो भारतीय प्रस्तावना या अखंडता का उल्लंघन होता। तो बेरुबाड़ी केस के तहत ये सुनवाई गई सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया कि जो प्रस्तावना है, कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का पार्ट नहीं है। प्रस्तावना जो है, प्रस्तावना पार्ट नहीं है, भाग नहीं है। और जब ये भाग नहीं है तो न तो ये संसद को शक्ति देती है और न संसद की शक्ति सीमित करती है। बेरुबाड़ी केस में स्पष्ट रूप से कह दिया गया कि प्रस्तावना अर्थात प्रियम्बल जो है वो न तो संसद को शक्ति देती है संशोधन करने के और न ही संसद की शक्ति को सीमित करती है। तो जब बेरुबाड़ी केस के तहत ये सब कह दिया गया तो फिर से एक और नया केस आया, वो था सज्जन सिंह बात। ये जो केस था वो था 1960 का। मैंने यहाँ पे 1960 इसलिए बताया है कि वन डे एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं फैक्चुअल कि बेरुबाड़ी केस कौन सी सन के तहत आया था, तो 1960 के तहत। तो जब हम नेक्स्ट जो केस था वो था सज्जन सिंह बाद, सज्जन सिंह। अब सज्जन सिंह बाद में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो बेरुबाड़ी केस में, जो बेरुबाड़ी केस में प्रस्तावना को भाग न मानना चिंतनीय था। मतलब इन्होंने स्पष्ट रूप से ये नहीं कहा कि भाग है, उद्देश्य का जो है वो प्रस्तावना का भाग है, ऐसा इन्होंने स्पष्ट नहीं कहा, लेकिन इन्होंने ये कह दिया कि हाँ ऐसा न मानना एक चिंतनीय है, मतलब चिंता का विषय है। तो बेरूबाड़ी केस और सज्जन सिंह केस, और तीसरा जो केस था वो था गोलकनाथ केस। गोलकनाथ केस, इस केस में भी यही बात कही गई, इस केस में भी सेम यही बात कही गई कि गोलक जो प्रस्तावना है वो संविधान का पार्ट होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। तो सेम जो बेरूबाड़ी केस में बात कही गई थी वो सज्जन सिंह बाद में भी और गोलकनाथ बाद में भी कहा गया। लेकिन इसके बाद जो नेक्स्ट केस आया वो था केशवानंद भारती वाद। केशवानंद भारती वाद, केशवानंद भारती वाद। यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात ये बात ये है कि केशवानंद भारती वाद में तेरह जजों की बेंच बैठी थी। कितने जजों की बेंच? तेरह जजों की बेंच, केशवानंद भारती वाद। और ये अब तक की सबसे बड़ी बेंच है। क्या है? अब तक की सबसे बड़ी बेंच। और दरअसल जब किसी निर्णय को पलटना हो, पिछले निर्णय को पलटना हो, तो ये जरूरी है कि उससे बड़ी बेंच का हो। मतलब कि जैसे कि सज्जन सिंह बाद में कहा गया कि प्रस्तावना का पार्ट नहीं है, बेरूबाड़ी केस में कहा गया कि प्रस्तावना का पार्ट नहीं है। बेरूबाड़ी की सात जजों की बेंच, और मान लेते हैं कि केशवानंद भारती वाद की अगर पाँच जजों की बेंच होती और इसके विरुद्ध निर्णय देती तो वो मान्य नहीं होता, क्योंकि उससे छोटी बेंच हो जाती। तो केशवानंद भारती वाद की जो बेंच थी वो थी तेरह जजों की बेंच। तो इसमें कहा गया कि जो प्रस्तावना है, कि जो प्रस्तावना है वो पार्ट है, क्या है? भाग है। क्या है? भारतीय संविधान का भाग है, पहली चीज। लेकिन इसमें यह भी क्लियर कर दिया गया कि जो प्रस्तावना है वो न तो संसद को शक्ति देती है और न सीमित करती है। क्या करती है? न तो शक्ति प्रदान करती है। मतलब अब जो विवाद चल रहा था कि क्या संसद दे सकती है या नहीं, तो इससे कोई हल नहीं निकला। बेरूबाड़ी क्षेत्र को पाकिस्तान को दे सकती है या नहीं, तो इससे कोई हल नहीं निकला, क्योंकि इसमें स्पष्ट रूप से कह दिया गया कि न तो संसद को शक्ति प्रदान होती है या मिलती है और न ही इससे सीमित होती है, सीमित होती है। और इसके साथ ही साथ केशवानंद भारती बाद में कहा गया कि उद्देशिका में जो शब्द निहित हैं उनका प्रयोग संविधान की व्याख्या करते समय किया जाना चाहिए। ये सब केशवानंद भारती बाद में कहा गया। इसके बाद दो निर्णय और आए, वो थे एस आर बोम्मई वाद, एस आर बोम्मई वाद, बोम्मई वाद और एक था एल आई सी वाद एल आई सी वाद एल आई सी वाद। ये दोनों निर्णय, इन दोनों निर्णयों का मतलब अगर हम सार देखें तो ये दोनों केशवानंद भारती वाद की तरह ही थे। इन इसमें भी यही कहा गया कि प्रस्तावना जो है संविधान का एक महत्वपूर्ण पार्ट है, महत्वपूर्ण पार्ट है। तो हमने देखा कि जो जो वाद थे, सबसे पहला बात जो था बेरूबाड़ी वाद, जिसमें मना कर दिया गया था, उसके बाद सज्जन सिंह और उसके बाद गोलकनाथ वाद। इन तीनों वादों में कहा, क्या कहा गया कि संविधान का पार्ट नहीं है। लेकिन केशवानंद भारती वाद के तहत बेरूबाड़ी वाद को चेंज कर दिया गया, उसके निर्णय को पलट दिया गया और कहा गया कि उद्देश्य का जो है वो संविधान का पार्ट है। हालांकि ये किसी भी आधार पर संसद की शक्ति को न तो बढ़ाती है न सीमित करती है। इसके साथ ही साथ एस आर बोम्मई वाद और हमने एल आई सी वाद भी देखा। अब हम देखेंगे कि क्या किस आधार पर हमें मतलब मानना चाहिए कि उद्देश्य का जो है वो पार्ट है या नहीं। तो पार्ट है या नहीं, इसके पक्ष और विपक्ष में दो तर्क देखते हैं। पक्ष पक्ष में किस पार्ट है और विपक्ष में कि ऐसा क्या था कि हम नहीं माने इसे पार्ट, और ऐसे कौन से पक्ष थे जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये पार्ट था या है। तो अगर हम विपक्ष की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं कि यदि भारतीय संविधान की उद्देश्य का जो है, यदि संविधान का पार्ट होती तो जैसे कि हमें पता है कि भारतीय संविधान के कितने पार्ट हैं, 22। प्रेजेंट में कितने हैं, 25। कितने हैं, 25। लेकिन इन 25 पार्टों में उद्देशिका को शामिल नहीं किया जाता। पार्ट फर्स्ट कहाँ से स्टार्ट होता है, यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज, यानी कि भारत और इसके संघ राज्य क्षेत्र। लेकिन उद्देश्य का जो है किसी भी पार्ट में शामिल नहीं है, एक अलग से बस पहले डिफाइन कर दिया गया है कि ये उद्देश्य का है। तो इस आधार पर अगर हम देखें तो उद्देश्य का संविधान का पार्ट नहीं है। लेकिन अगर हम पक्ष की बात करें कि किन आधारों पर हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान के उद्देश्य का जो है वो संविधान का पार्ट होनी चाहिए, या संविधान विज्ञ जो थे जब संविधान का निर्माण कर रहे थे उन्होंने ऐसा क्या सोचा होगा जिसके आधार पर हम माने कि प्रस्तावना जो है इसका पार्ट है। तो पहला जो आधार था वो ये था कि जितने भी पार्ट थे संविधान निर्माण, संविधान निर्माता जब भी संविधान का निर्माण कर रहे थे तो जितने भी पार्ट थे तो सभी को जिस तरह से पास कर पास कर रहे थे, जितने भी पार्ट थे, जिस तरह से सभी पार्ट को पास कर रहे थे, उसी तरह से उन्होंने प्रस्तावना को भी पारित किया था। तो इस आधार पर हम देख सकते हैं कि यदि उद्देश्य का जो है संविधान का पार्ट नहीं होती तो उसे इतना महत्व नहीं मिलता। तो एक आधार ये है कि जिस तरह से सभी पार्ट पारित हुए, सभी पार्ट पारित हुए, उसी तरह उसी तरह क्या हुआ? प्रस्तावना भी पारित हुई, प्रस्तावना भी पारित हुई, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ ये कि जो प्रस्तावना है, जो प्रस्तावना है, कहा जाता है कि ये उद्देश्य का जो है उसका पार्ट नहीं है, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि ये पार्ट 22 या 25 के तहत नहीं आती है। लेकिन हमें भाग भाग का यहाँ पे हमें मतलब समझना पड़ेगा कि भाग का दरअसल मीन क्या है, भाग का मीन क्या है, मतलब क्या है। तो भाग के दो मतलब हो सकते हैं। एक मतलब ये, जैसे मैंने बताया कि 25 पार्ट, 25 भाग हैं। एक दूसरा मतलब ये होता है कि उसका अंश है। क्या है? अंश। अंश का मतलब क्या हो गया? जैसे कि आपके पास एक बुक है, क्या है? बुक, और उसमें आपने लिखा है part one, part two, notes बना रखे हैं पार्ट 25 तक, ठीक है। तो उसके जो पेज हैं, उसका जो पष्टा है, उसे हम पार्ट नहीं मानेंगे, लेकिन उस किताब का तो हिस्सा है ना वो। जब भी आप किताब को यहाँ से वहाँ ले जाएँगे तो वो भी साथ में पष्टा जो है उसका, वो साथ में जाएगा। शुरुआत के जो पष्टा होता है जिस पर लाइनें लिखी रहती हैं, वो भी तो साथ में जाता है उसका। इस आधार पर तो हम ये बोल सकते हैं कि उस किताब का अंश है। तो एक आधार क्या है कि वो उसका अंश है। तो ये कुछ आधार हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि उद्देश्य का जो है भारतीय संविधान का क्या है, पार्ट है। अब इसके बाद अगर हम बात करें, हमने देखा कि उद्देश्य का जो है संविधान का पार्ट है या नहीं, और निष्कर्ष निकला कि भारतीय संविधान की जो उद्देश्य का है वो संविधान का पार्ट है केशवानंद भारती वाद के तहत। और ये भी निष्कर्ष निकला कि इससे न तो संसद की शक्ति मिलती है और न संसद की शक्ति सीमित होती है। और एक निष्कर्ष ये निकलता है इससे कि केशवानंद भारती वाद में ही ये कह दिया गया कि ये प्रवर्तनीय नहीं है। क्या है? प्रवर्तनीय, प्रवर्तनीय नहीं है।
प्रवर्तनीय नहीं है, अपने आप में प्रवर्तनीय नहीं है, अपने आप में, ये टेक्निकल शब्द हैं कुछ, अपने आप में, अपने आप में प्रवर्तनीय नहीं है। अब अपने आप में का क्या मतलब है यहाँ पे? यूपीएससी में ये क्वेश्चन बना था 2017 या 18 में। तो अपने आप में प्रवर्तनीय नहीं है का क्या मतलब है? प्रवर्तनीय नहीं मतलब कि इन्फोर्सेबल या फिर बोलते हैं न्याय योग्य, न्याय योग्य, न्याय योग्य नहीं है। मतलब जो उद्देशिका में वर्ड निहित हैं, जो भी आपको अधिकार दिए गए हैं, जो भी शब्दों की बात कही गई है, यदि आप उनके आधार पर सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट उन आधारों को वैलिड नहीं मानेगा। तो अपने आप में का क्या मतलब है? अपने आप में का मतलब है कि जैसे कि बात कही गई है, पाँच तरह की स्वतंत्रता दी गई है प्रस्तावना में। कौन कौन सी? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। तो विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब आपका क्या हुआ? इनका उल्लंघन हुआ। क्या हुआ? उल्लंघन हुआ। प्रस्तावना को आधार मानकर अगर आप सुप्रीम कोर्ट जाते हैं कि हमारा जो है विचार और अभिव्यक्ति का उल्लंघन हुआ है और हमें न्याय चाहिए, तो सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा? इसे अनवैलिड घोषित कर देगा कि नहीं, हम प्रस्तावना को आधार मानकर और आपको न्याय नहीं दे सकते। लेकिन सेम शब्द जो है ये आर्टिकल 19 में निहित हैं। क्या है? आर्टिकल 19 में निहित हैं। तो यदि आप प्रस्तावना को न लेकर आर्टिकल 19 को लेकर जाते कि सर हमारे आर्टिकल 19 का वायलेंस हुआ है और हम जो है आ, हमारे अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन हुआ है और हमें न्याय चाहिए, तो सुप्रीम कोर्ट जो है तुरंत आपके लिए या आप जो भी कार्रवाई होगी तुरंत वो कार्रवाई करेगा। तो अपने आप में प्रवृत्ति नहीं का मतलब यही है कि जो शब्द प्रस्तावना में निहित हैं उनको आधार मानकर नहीं मतलब आपको न्याय मिल सकता, लेकिन वही शब्द अगर किसी दूसरे पार्ट में भी निहित हैं तो उन्हें आधार मानकर आपको न्याय मिल सकता है। तो इसका मतलब है अपने आप में प्रवृत्ति नहीं है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट मोटिव है कि कि संविधान संशोधन हो सकता है कि नहीं प्रस्तावना में, संशोधनीय है या नहीं, संशोधनीय है या नहीं।
तो जब कह दिया गया कि प्रस्तावना जो है संविधान का पार्ट है, तो पार्ट है तो पार्ट में क्या किया जा सकता है? संशोधन किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? संशोधन किया जा सकता है। और दूसरी चीज़, यदि ऐसा होता कि संशोधन नहीं किया जा सक, नहीं किया जा सकता, तो जैसे कि संविधान विज्ञों ने कहा है कि आर्टिकल दो और तीन के तहत जो भी संविधान संशोधन होंगे वो संविधान संशोधन नहीं माने जाएँगे साधारण बहुमत से। तो वो इस बारे में भी कहे जाते कि जो प्रस्तावना है उसमें संशोधन नहीं हो सकता, एक लाइन में क्या बिगड़ रहा था उनका, लेकिन ऐसा नहीं है। तो इसलिए इसमें क्या हो सकता है? संशोधन हो सकता है, यानी कि संशोधनीय है। और संशोधन हुआ भी है। कौन सा हुआ है? जैसे ही केशवानंद भारती केस आया था 1973 में, उसके बाद 1976 में 42 अमेंडमेंट के तहत 42 अमेंडमेंट के तहत कौन से शब्द जोड़े गए थे? तीन शब्द जोड़े गए थे। कौन से? एक तो पंथ समाज, एक तो समाजवादी और एक पंथ निरपेक्षता और अखंडता। कौन कौन से तीन शब्द जोड़े गए थे? समाजवादी, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, अखंडता, ये तीन शब्द जोड़े गए थे। और इस पर इस बार आईएएस में क्वेश्चन भी बनाया। बस थोड़ा घुमा दिया है आईएएस में इस बार के क्वेश्चन को, जो कि मैंने कल कराया था कि 26 जनवरी 1950 को भारत की स्थिति क्या थी, और जिसमें भी ये शब्द थे वो गलत हो एलिमिनेट हो रहे थे, और बाकी एक बच रहा था कि भारत जो है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य था 1950 को। तो ये सब हमने देखा कि पार्ट है, परिवर्तनीय नहीं है और संशोधनीय है, संसद को शक्ति नहीं देती है, ना ही सीमित करती है। तो इसके बाद जो प्रस्तावना में हम पढ़ने वाले हैं वो नेक्स्ट है कि प्रस्तावना से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, प्रस्तावना से संबंधित संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, महत्वपूर्ण तथ्य या इम्पोर्टेंट फैक्ट क्या क्या है। तो इसे हम देखें कि प्रस्तावना से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट क्या क्या है। तो पहली चीज़ तो ये कि इसे संविधान की क्या कहा जाता है, संविधान की आत्मा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संविधान की आत्मा। पहली फैक्ट, भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। उद्देशिका को क्या कहा जाता है? भारतीय संविधान की आत्मा। और दूसरा जो फैक्ट है वो है कि इसे भारतीय संविधान की कुंजी क्या कहा जाता है? भारतीय संविधान की कुंजी भी कहा जाता है। और तीसरा जो फैक्ट है, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है उद्देशिका को। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने किसको भारतीय संविधान की आत्मा कहा है, तो इसका आंसर होगा आर्टिकल 32। क्या होगा? आर्टिकल 32, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इन दोनों में अंतर समझिए। संविधान की आत्मा पूछे तो प्रस्तावना। अगर आपसे ये क्वेश्चन कर दे कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने भारतीय संविधान के किस पार्ट को या किस अनुच्छेद को भारतीय संविधान की आत्मा कहा है, तो इसका आंसर क्या होगा? आर्टिकल 32। इसके साथ ही भारतीय संविधान की उद्देशिका को कुंजी भी कहा जाता है, संविधान की कुंजी। और मुन के एम मुंशी, के एम मुंशी, इन्होंने उद्देशिका को जो है, उद्देशिका को क्या कहा है? इन्होंने के एम मुंशी ने उद्देशिका को जो है राजनीतिक, राजनीतिक जन्मपत्री कहा है। क्या कहा है? राजनीतिक जन्मपत्री। क्या कहा है? जन्मपत्री, राजनीतिक जन्मपत्री। ये सब पीसीएस के लिए और वनडे एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये सब उसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो फैक्चुअल नॉलेज है। ये सब मैंने कॉन्सेप्चुअल आपको सब क्लियर करा रखा है पिछली क्लास में और आज की थोड़ी क्लास में। तो के एम मुंशी ने क्या कहा है? राजनीतिक जन्मपत्री। अब यदि बात करें कि प्रस्तावना की जो भाषा है, भाषा कहाँ से ली गई है? प्रस्तावना की जो भाषा है वो ली गई है ऑस्ट्रेलिया से। कहाँ ली, कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया से। प्रस्तावना की भाषा कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से। और जो प्रस्तावना का विचार है, विचार वो कहाँ से लिया गया है? प्रस्तावना का विचार जो है वो यूएसए से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? यूएसए से। और जो प्रस्तावना में निहित जो न्याय हैं तीन प्रकार के, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, ये कहाँ से लिए गए हैं? ये लिए गए हैं रूस से। न्याय, न्याय कहाँ से लिए गए हैं? रूस से। कहाँ से? रूस से।
और यदि बात की जाए समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व, ये शब्द कहाँ से लिए गए हैं? समानता कितने प्रकार की है? समानता है दो प्रकार की, स्वतंत्रता पाँच प्रकार के, बंधुत्व, एकता और अखंडता। तो बंधुत्व, ये जो तीन शब्द हैं, स्वतंत्रता, समानता या समता और बंधुत्व, बंधुत्व, ये शब्द कहाँ से लिए गए हैं? ये शब्द लिए गए हैं फ्रांस से। दरअसल ये फ्रांस की क्रांति में निहित शब्द थे, ये शब्द लिए गए हैं फ्रांस से। तो ये कुछ फैक्चुअल नॉलेज है कि संविधान की आत्मा कहा जाता है, संविधान की कुंजी भी कहा जाता है, के एम मुंशी ने राजनीतिक जन्मपत्री कहा है, जो प्रस्तावना की भाषा है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, विचार जो है वो यूएसए से लिए गया है, जो न्याय है भारतीय संविधान की प्रस्तावना वो रूस से लिया गया है, और जो स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व की भावना है वो जो है फ्रांस से लिया गया है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि प्रस्तावना जो है अब समाप्त हो गई है और इसके बाद जैसा कि हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि एक टॉपिक ख़त्म होने के बाद हम जो है आपको प्रीवियस ईयर के पेपर जितने भी एग्जाम में आए हैं वो सब कराएंगे, जिससे कि आपको पता चल सके कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं कि पिछले जो पेपर हैं उनमें कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हैं। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत की उद्देशिका में नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत की उद्देशिका में नहीं है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं समाजवादी, पंथनिरपेक्ष, प्रभुत्व संपन्न और लोक कल्याण। तो इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने आपको बताया था कि समाजवादी, समाजवादी शब्द और पंथनिरपेक्ष शब्द, ये दोनों शब्द किसके द्वारा जोड़े गए थे? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। किसके द्वारा? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में। और जो लोक कल्याण है ये हमारी प्रस्तावना में नहीं है। क्या है? लोक कल्याण शब्द जो है हमारी प्रस्तावना में नहीं है। हमारी प्रस्तावना जो है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, यानी कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न ये शब्द है। तो इसका गलत रंग क्या हो गया? नहीं है। क्या पूछ रहा है? नहीं है। तो इसका आंसर हो गया डी, लोक कल्याण हो गया। प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक और गणराज्य, ये शब्द हैं हमारी प्रस्तावना में, लोक कल्याण नहीं है। तो इसका आंसर हो गया डी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो है क्या है? नेक्स्ट जो है वो है कि गणतंत्र का मतलब क्या होता है, गणतंत्र का मतलब क्या होता है। तो इसे अगर हम देखें कि हमने आपको बताया था कि गणतंत्र का मतलब होता है जहाँ पे जो राष्ट्राध्यक्ष होता है, यानी कि राष्ट्र का जो अध्यक्ष होता है, जो हेड होता है, वो क्या होता है, इलेक्टेड होता है। क्या होता है, इलेक्टेड होता है। तो देखते हैं इसमें कहाँ पे है। इसमें दे रखा है ऑप्शन नंबर ए, केवल एक लोकतांत्रिक राज्य, तो ये नहीं हो सकता, तो ये नहीं हो सकता। दूसरा है अध्यक्षीय पद्धति शासन वाला राज्य, अध्यक्षीय पद्धति शासन वाला राज्य, तो ये भी नहीं हो सकता। और दूसरी तीसरा है संसदीय पद्धति शासन वाला राज्य। अब जैसे कि अगर इसे हम देखें संसदीय पद्धति शासन वाला राज्य, ब्रिटेन में क्या है, संसदीय पद्धति है, लेकिन वहाँ का जो हेड है वो महारानी होती है वंशानुगत रूप से, तो इसे भी नहीं बोल सकते हम। हमने क्या बोला था कि जो हेड होता है वो इलेक्टेड होता है, चाहे डायरेक्टली हो चाहे इनडायरेक्टली हो। तो ये जो संसदीय पद्धति शासन वाला राज्य है ये भी गलत हो गया। चौथा है राज्य जहाँ पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से न हो। अब यहाँ पे क्या हो गया, वंशानुगत रूप से न हो, यानी कि उसका निर्वाचन होना चाहिए, तो इसका आंसर होगा डी। तो छोटे छोटे शब्द जिनकी हमने एनालिसिस किया था, हमने व्याख्या की थी, वो सब जो है आपके क्वेश्चनों में उठते हैं, आपके क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं से। तो हमने देखा कि गणतंत्र क्या होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो भारत, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार कब हुआ था? भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार कब हुआ था? तो इसको अगर हम देखें कि भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब तैयार हुआ था, हमने आपको बताया था कि भारत का संविधान जो है 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हो गया था और 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से लागू हो गया था। तो देखा हमने कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हो गया था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हो गया था, पूर्ण रूप से तैयार, पूर्ण तैयार, और जो 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से लागू हो गया था, पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से लागू हो गया था। तो इसमें पूछा है कि पूर्ण रूप से तैयार कब हुआ था, तो इसका आंसर होगा बी, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो आप देख रहे होंगे कोई भी एक भी सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपको लगे कि हमने जो पढ़ाया है उससे आउट हो, सभी क्वेश्चन इसी से बनेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कि अब तक भारत के संविधान के, अब तक भारत के संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? अब तक भारत की संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? तो हमने आपको बताया था कि भारत की जो संविधान की उद्देशिका है, उसमें अब तक केवल एक ही संशोधन हुआ है, वो है बयालीसवां। बयालीसवां संशोधन 1976 में हुआ था और उसके तहत तीन शब्द जोड़े गए थे। जो शब्द थे वो थे समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और एक शब्द था अखंडता। तो अभी तक कितने हुए हैं? एक। कितने हुए हैं? एक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है कि भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की जो संप्रभुता है, वो हमारे जो शब्द कहाँ से शुरू होते हैं? हमारे शब्द शुरू होते हैं हम भारत के लोग। कहाँ से शुरू होते हैं? हम भारत के लोग। तो हम भारत के लोग का मतलब क्या है? भारत की जनता। क्या है इसका मतलब? भारत की जनता। हमने संविधान को बनाया है और संप्रभु कौन होता है एक लोकतंत्र देश में? उसका जनता। क्या होती है? उसकी जनता। तो भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? भारत की जनता में। किसमें निहित है? भारत की जनता में। ये भारतीय संसद में नहीं, राष्ट्रपति में नहीं और प्रधानमंत्री में नहीं। संप्रभुता किसमें निहित होती है? भारत की जनता में। क्योंकि भारत की उद्देशिका की जो शुरुआती लाइन है, शुरुआती वर्ड हैं, वो स्पष्ट रूप से वर्णित करते हैं कि हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, यानी कि हम बना रहे हैं संपन्न, तो संप्रभु कौन हुआ? हम, यानी कि भारत की जनता। तो इसके बाद जब हम नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है भारतीय संविधान लागू कब हुआ था? अभी हमने आपको बता ही दिया था, भारतीय संविधान जो है 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूर्ण रूप से तैयार हुआ था। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? ये मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले कराया था कि भारतीय संविधान की जो आत्मा है किसे कहते हैं। तो भारतीय संविधान की जो आत्मा है उसे प्रस्तावना को कहते हैं। किसे कहते हैं? प्रस्तावना को। किसे कहते हैं? प्रस्तावना को। मैंने आपको ये भी बताया था, यदि क्वेश्चन ऐसे बन जाए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा है, तो इसका आंसर चेंज हो जाएगा। उसका आंसर हो जाएगा आर्टिकल 32। क्या हो जाएगा? आर्टिकल 32, आर्टिकल 32। लेकिन अगर सीधे सीधे ऐसे ही पूछ ले कि भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रस्तावना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो भारतीय संविधान है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? तो ये सेम जो पिछला क्वेश्चन था उसी से रिलेटेड है, बस इसमें शब्दों का हेर फेर कर दिया गया है। इसका भी कहने का मतलब वही है कि भारतीय जो संप्रभुता है वो किसमें निहित है, मतलब भारत में संप्रभु सबसे ज़्यादा कौन है। तो अभी मैंने बताया था कि हम भारत के लोगों से जो स्टार्ट होती है भारतीय की उद्देश्य का, तो इसका मतलब है हम भारत के लोग यानी कि भारत की जनता। तो इसका आंसर हो जाएगा पहला, क्या हो जाएगा? ए, यानी कि जनता। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता जो है जनता में निहित होती है, जनता ही किसी शासक को चुनती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो देखते हैं। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो ऐसा लगे कि हमने आपको नहीं कराया हो या रेंज से बाहर जा रहा हो, सभी क्वेश्चन जो हैं अपनी पकड़ में हैं। तो चलिए कुछ क्वेश्चन हैं जो इंग्लिश से रिलेटेड हैं, इंग्लिश मीडियम से, जो जैसे कि क्वेश्चन एक ये है, what is the true meaning of secular, what is the true meaning of secular. मतलब अगर हिंदी मीडियम में, हिंदी में बोलूँ मैं तो इसका मतलब है कि पंथ निरपेक्षता का मतलब क्या होता है, यानी कि पंथ निरपेक्षता, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष का मतलब क्या होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पंथ निरपेक्ष और धर्मनिरपेक्ष दो वर्ड होते हैं। धर्मनिरपेक्षता जो है वो निगेटिविटी लिए हुए है और पंथ निरपेक्ष जो है वो पॉजिटिविटी लिए हुए है। पंथ निरपेक्षता का मतलब होता है सर्वधर्म समभाव की भावना रखना, सभी धर्मों के साथ एक समान व्यवहार करना। लेकिन इसमें राज्य का कोई धर्म विशेष नहीं होता। क्या नहीं होता? राज्य का कोई धर्म विशेष नहीं होता और राज्य जो है सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार अपनाएगा। तो देखते हैं इसका क्या आंसर होगा। पहला दे रखा है all religions are equal in the eyes of the government, यानी कि सरकार की नज़र में जो सभी धर्म हैं वो समान समान होंगे। पहला है ये। दूसरा है special importance to a religion related to minorities, मतलब जो अल्पसंख्यक से संबंधित जो धर्म है उनको अल्पसंख्यक धर्म मतलब जैसे कि भारत में केवल हिंदू धर्म को छोड़कर जितने भी धर्म हैं, लगभग छह धर्म हैं जिनको मतलब अल्पसंख्यक धर्म का दर्जा दिया गया है। उदाहरण के लिए जो है जैसे कि मुस्लिम, सिख, ईसाई और क्या बोलते हैं, पारसी, जैन और बौद्ध, ये जो धर्म हैं इनको अल्पसंख्यक धर्म का दर्जा मिला हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि किसी माइनॉरिटी धर्म को स्पेशल इंपॉर्टेंस देगा। इसके बाद है one religion is promoted by the government, किसी एक धर्म को प्रमोट करे ऐसा भी नहीं है। हमने बताया था आपको सर्वधर्म समभाव की बात करता है। तो इसका आंसर क्या होगा? A, all religions are equal in the eye of the government. तो ये हमने देखा कि सेक्युलर या पंथ निरपेक्षता का क्या मतलब होता है। इसके बाद हम देखेंगे कि जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि सामाजिक समता का क्या मतलब होता है। सामाजिक समता का क्या मतलब होता है? दरअसल सामाजिक समता जैसा कि हम आपको पढ़ा रहे थे उसमें सम, सामाजिक समता का मतलब होता है समाज के न्याय या सामाजिक समता कि जहाँ पर भेदभाव नहीं होना चाहिए किसी भी व्यक्ति के साथ, भेदभाव का उन्मूलन हो चाहिए, होना चाहिए। किसी भी व्यक्ति को ऐसा महसूस नहीं होना चाहिए कि उसके साथ क्या हो रहा है, भेदभाव हो रहा है। क्या हो रहा है? भेदभाव हो रहा है। भेदभाव समाज, भेदभाव की जो है समाप्ति होनी चाहिए। किसी भी व्यक्ति के साथ किसी भी तरह से भेदभाव नहीं होना चाहिए। आर्टिकल पंद्रह जो है क्या कहता है, आर्टिकल चौदह जो है क्या कहता है, वो भेदभाव को ही तो समाप्त करता है। जैसे कि किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर, वंश के आधार पर क्या नहीं किया जाएगा, भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये सब क्या है? ये सब सामाजिक समता के ही तो उदाहरण हैं। किसके उदाहरण हैं? सामाजिक समता के ही तो उदाहरण है। तो भेदभाव का अभाव। तो ये जो है, बाकी डिटेल्ड में हम इसको हम मौलिक अधिकार जब पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे कि सामाजिक समता क्या है। तो हमने लगभग पंद्रह बीस क्वेश्चन किए, जिसमें हमने एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं लगा जो आउट ऑफ रेंज हो। यानी कि हमारे जो पढ़ाने का तरीका है वो चाहे वनडे एग्जाम हो, चाहे पीसीएस का एग्जाम हो, चाहे एनडीए, सीडीएस किसी का भी एग्जाम हो, यूपीएससी का एग्जाम हो, सब कवर करके चलेगा। तो दोस्तों आज का सेशन हम यहीं पे फिनिश करते हैं, कंप्लीट करते हैं। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप ONO Study चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को, और साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करें। और सब्सक्राइब करने से क्या है कि आपको आने वाली वीडियोस आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो दोस्तों धन्यवाद, आज का लेक्चर हम यहीं पे ख़त्म करते हैं।